आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली 14.2 के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं और यह चैप्टर है त्रिभुज और इसके गुण। पहला नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित आकृतियों के x का आ, मान ज्ञात कीजिए। तो इसका पहला नंबर देख रहे हैं, ये एक त्रिभुज दिया गया है और ये समकोण त्रिभुज है। ये 90 डिग्री है, ये 60 डिग्री है और ये कोण x डिग्री है। तो त्रिभुज के कोणों के गुण से हम जानते हैं कि किसी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। चूँकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री। तो यहाँ तीनों कोण कौन कौन से हैं? एक तो ये x है, दूसरा ये समकोण है तो ये 90 डिग्री है, और तीसरा ये 60 डिग्री है। तो इसका, इन तीनों का योग हो जाएगा 180 डिग्री। ये एक समीकरण हमें मिल गया, इसे हम हल करेंगे तो x का मान आ जाएगा, या x प्लस नब्बे और 60 ये हो गया, जोड़ेंगे तो 150 डिग्री इक्वल टू 180 डिग्री। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम 150 डिग्री घटा दे रहे हैं, तो ये 150 डिग्री, ये माइनस 150 डिग्री बराबर 180 डिग्री माइनस 150 डिग्री। तो ये प्लस 150 डिग्री और माइनस 150 डिग्री ये कैंसिल हो गया, तो हमारा x का मान आ गया 30 डिग्री। तो इस तरह से हमने x का मान यहां निकाला 30 डिग्री। अब प्रश्न संख्या 2, 3, 4, ये 5 और 6, आप देखें ये सभी प्रश्न एक जैसे हैं। जिस तरह से प्रश्न संख्या 1 हमने हल किया, ठीक इसी तरह से आप स्वयं इन प्रश्नों को हल करें। मुझे पूरी आशा है कि प्रश्न संख्या 1 देखकर आप इन प्रश्नों को हल कर सकेंगे।
प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित आकृतियों के x एवं y का मान ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न संख्या दो का ये पहला, ये त्रिभुज है ए बी सी और ये हम देख रहे हैं कि समकोण त्रिभुज है। तो यहां हमें y का मान निकालना है। चूंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री। तो यहां कौन कौन से कोण कोण है इस त्रिभुज में, उनकी माप क्या है? आ, पहला तो ये y है जो हमें निकालना है, आ, ये है 90 डिग्री और ये है 45 डिग्री। इन तीनों को जोड़ देते हैं तो हमारा आना चाहिए 180 डिग्री। या y प्लस नब्बे और 45 जोड़ते हैं 135 डिग्री इक्वल टू 180 डिग्री। अब दोनों ओर 135 डिग्री हम घटा देते हैं। Y plus 135 degree minus 135 degree equal to 180 degree minus 135 degree. तो ये प्लस 135 डिग्री और माइनस 135 डिग्री ये कैंसिल हो जाएगा, या y equal to ये घटाएंगे तो 10 से 5 आया घटा तो 5, ये एक हासिल लिए, ये 7, 7 से 3 4 और ये 1 से 1 शून्य, यानी y का मान आ गया 45 डिग्री। ये हो गया हमारा 45 डिग्री। प्रश्न संख्या दो का दो, यहां हम देख रहे हैं x का भी मान निकालना है और y का भी मान निकालना है। तो पहले हम x का मान निकालेंगे। तो यहां पर हम देख रहे हैं x और ये 110 डिग्री, ये रैखिक युग्म है और रैखिक युग्म का जो गुण है उससे हम जानते हैं कि इन दोनों का योग 180 डिग्री होना चाहिए। चूंकि रैखिक युग्म के कोणों का योग बराबर 180 डिग्री। आ, या x plus 110 degree बराबर 180 डिग्री या x plus 110 degree minus 110 degree equal to 180 degree minus 110 degree. इस समीकरण में दोनों ओर हमने 110 डिग्री घटा दिया तो ये प्लस 110 डिग्री और माइनस 110 डिग्री ये कैंसिल हो गया, तो हमारा x का मान आ गया 70 डिग्री। तो एक तो हमारा निकल गया ये x का मान। अब इस त्रिभुज के अंदर तीन कोण हैं, उन्हें हम देखते हैं। ये 50 डिग्री, 110 डिग्री और y degree. तो हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री। चूंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री, इसलिए या, या जो भी कहें y plus 110 degree plus 50 degree equal to 180 degree या y plus ये 160 डिग्री हो गया इक्वल टू 180 डिग्री। अब दोनों ओर 160 डिग्री हम घटा देते हैं तो y plus 160 degree minus 160 degree equal to 180 degree minus 160 degree. ये प्लस 160 डिग्री और माइनस 160 डिग्री ये कैंसिल हो गया, तो y का मान आ गया हमारा 20 डिग्री। तो यहां इस तरह से हमने x का मान 70 डिग्री निकाला और y का मान निकाल लिया 20 डिग्री। प्रश्न संख्या दो का प्रश्न तीन, यहां देख रहे हैं ये कोण और ये कोण, ये रैखिक युग्म के कोण हैं, अतः इनका योग होना चाहिए 180 डिग्री। आ, इसी गुण से हम x का मान निकालेंगे। क्योंकि रैखिक युग्म के कोणों का योग बराबर 180 डिग्री या x plus पचपन डिग्री बराबर 180 डिग्री या x plus पचपन डिग्री माइनस पचपन डिग्री is equal to 180 degree minus पचपन डिग्री। तो ये प्लस पचपन डिग्री और माइनस पचपन डिग्री ये कैंसिल हो गया, तो x बराबर हो गया, आ, ये घटा दे रहे हैं 125 डिग्री। तो x का मान तो हमारा आ गया 125 डिग्री। अब इन तीनों का, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री और इस गुण से हम लोग y का मान निकाल लेंगे। चूंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री ये होता है, त्रिभुज के गुण से हम जानते हैं। तो यहां हमारा कौन-कौन सा कोण है, y plus 30 डिग्री और अभी हमने x का मान निकाला 125 डिग्री, इसकल टू हो गया 180 डिग्री, या y प्लस ये हो जाएगा 155 डिग्री इसकल टू 180 डिग्री। अब इस समीकरण के दोनों ओर 155 डिग्री हम घटा देते हैं, तो y प्लस 155 डिग्री माइनस 155 degree is equal to 180 degree minus 155 degree. तो ये प्लस 155 डिग्री और माइनस 155 डिग्री ये कैंसिल हो गया, तो y का मान आ गया, इसको घटा देंगे तो 10 से 5 हुआ 5 और ये 7 से 5 हुआ 2, यानी 25 डिग्री। तो हमारा x का मान आ गया 125 डिग्री और y का 25 डिग्री, ये y का 25 डिग्री। प्रश्न संख्या 4 और 5 का मैं हिंट दे रहा हूं, इसे आप स्वयं बनाएंगे। यहां देखिए ये रैखिक युग्म के कोण है, तो रैखिक युग्म के कोणों का योग चूंकि 180 डिग्री होता है तो 180 से हम 50 घटाएंगे तो हमारा y का मान आ जाएगा 130 डिग्री।
अब हम क्या करेंगे यहाँ कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग चूँकि 180 डिग्री होता है तो हम 180 डिग्री में से इन दोनों कोणों का योग को घटा देंगे। तो ये नब्बे डिग्री और 50, 140, 180 से हम 140 घटाते हैं तो ये कोण हमारा आ गया 40 डिग्री। तो फिर अब रैखिक युग्म के कोणों के योग के गुण से ये हमारा हो जाएगा 140 डिग्री। 180 से 40 घटाएँगे तो 140 आ जाएगा। अब पांचवा प्रश्न देख रहे हैं, तो ये 70 डिग्री और 40 डिग्री 110 डिग्री हो गया। तो 180 से 110 घटाएँगे तो ये 70 डिग्री आ जाएगा, चूँकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब रैखिक युग्म के कोणों के योग का गुण से हम देखते हैं कि ये हमारा y हो जाएगा 110 डिग्री, अर्थात 180 से हमने 70 घटाया तो 110 डिग्री आ गया। फिर उसी तरह से ये x का मान आ जाएगा 70 डिग्री। इसे आप स्वयं से लिख लेंगे। प्रश्न संख्या तीन, यदि त्रिभुज के कोण निम्न हो तो किन-किन स्थितियों में त्रिभुज बनना संभव है? हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो ये जो स्थितियाँ दी गई हैं, तीन तीन कोण दिए गए हैं, यदि जिस प्रश्न में तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा वहाँ त्रिभुज बनाना संभव है, और जहाँ कोणों का योग, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री नहीं होगा वहाँ त्रिभुज बनाना संभव नहीं है। आइए एक एक करके हम इसकी जाँच करते हैं। तो पहला है 40 डिग्री, 30 डिग्री, 40 डिग्री। तो जब हम इसे जोड़ते हैं तो 40, 30, 70 और 40, 110 डिग्री, तो 110 डिग्री से हमारा त्रिभुज बनना संभव नहीं है। यहाँ देखते हैं 120 डिग्री, 80 डिग्री और 20 डिग्री, तो 120 और 80 ये हो जा रहा है 200 डिग्री, और ये 20 जोड़ते हैं तो 220 डिग्री, तो यहाँ भी त्रिभुज बनना संभव नहीं है। अब यहाँ देखते हैं 50 डिग्री, 50 डिग्री, 80 डिग्री, तो ये 50, 50, 100 और 80, 180 डिग्री, तो यहाँ त्रिभुज बनाना संभव है, इससे बन सकता है। अब चौथा नंबर 90 डिग्री, 70 डिग्री, 90 डिग्री, तो सिर्फ 90 और 90 दो ही कोण को जोड़ते हैं तो 180 डिग्री हो जाता है, और ये तीसरा 70 डिग्री है, तो यहाँ भी संभव नहीं है।
पांचवा देख रहे हैं 90 डिग्री 30 डिग्री 60 डिग्री, तो 90 और 30 120 और 60 180, तो यहां त्रिभुज बनाना संभव है। यहां देख रहे हैं ये बहुत ज्यादा हो जाएगा, इन तीनों कोणों को जोड़ेंगे तो, तो यहां त्रिभुज बनाना संभव नहीं है। तो दिए गए प्रश्नों में तीसरा नंबर और ये पांचवा नंबर में त्रिभुज बनाना संभव है। प्रश्न संख्या चार, चर्चा कीजिए और कारण सहित लिखिए। क्या किसी त्रिभुज में दो अधिक कोण हो सकता है? आ, अधिक कोण किसे कहते हैं? 90 डिग्री से अधिक एवं 180 डिग्री से कम। मान लीजिए कि एक कोण हमारा 100 डिग्री है, यह अधिक कोण है, और दूसरा भी 110 अधिक कोण है, और इसे हम 110 डिग्री मान लेते हैं, तो ये हो जाएगा 210 डिग्री। लेकिन हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होना चाहिए, अतः यह संभव नहीं है, त्रिभुज में दो अधिक कोण नहीं हो सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, क्या किसी त्रिभुज में एक समकोण और एक अधिक कोण हो सकते हैं? चलिए हम लोग एक उदाहरण ले लेते हैं। एक समकोण ये 90 डिग्री और एक अधिक कोण 100 डिग्री, तो ये कितने हो गए? 190 डिग्री। लेकिन हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो ऐसा संभव नहीं है, अर्थात एक समकोण और एक अधिक कोण त्रिभुज में नहीं हो सकते हैं। आ, तीसरा नंबर है, क्या किसी त्रिभुज में दो अधिक कोण हो सकते हैं? ये तो पहला वाला ही प्रश्न प्रश्न है, इसका आंसर है नहीं। चौथा है, क्या किसी त्रिभुज में बाह्य कोण एवं अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है? हाँ, ये होता है। पांचवा, क्या किसी त्रिभुज के प्रत्येक कोण 60 डिग्री से अधिक हो सकता है? आ, प्रत्येक कोण अगर 60 डिग्री से अधिक होगा तो आइए एक केस को देखते हैं। आ, मान लेते हैं कि प्रत्येक कोण 70 डिग्री है, ये 70 डिग्री है प्रत्येक कोण, तो तीन कोण होते हैं तो ये तीन गुना हो जाएगा तीनों कोणों का माप, तो ये हो जाएगा 210 डिग्री। तो ये तो 180 डिग्री से ज्यादा हो गया, जो त्रिभुज में संभव नहीं है, तो ये इसका आंसर होगा नहीं।
छठा है, क्या किसी त्रिभुज के प्रत्येक कोण 60 डिग्री से कम हो सकता है? अगर 60 डिग्री से कम होगा तो निश्चित रूप से तीनों कोणों का योग 180 डिग्री से कम होगा, जो कि त्रिभुज में संभव नहीं है। क्या किसी त्रिभुज के प्रत्येक कोण न्यून कोण होना आवश्यक है? आ, बिल्कुल आवश्यक नहीं है। हम लोग ने देखा है समकोण त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होता है, अधिक कोण त्रिभुज भी होता है जिसमें एक कोण अधिक कोण होता है। तो ये इसका आंसर है नहीं।